हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज का ये वीडियो क्लास टेंथ स्टूडेंटों के लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सिर्फ एक महीने में आप पूरे हिंदी की तैयारी किस प्रकार करेंगे जिससे आप बोर्ड एग्जाम में अच्छे नंबर से आप पास हो सके। तो आज के इस वीडियो में हम यही बताएंगे, ठीक है। अभी तक आपने कुछ नहीं पढ़ा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, गलती तो आपने किया ही है, बट कोई दिक्कत नहीं, फिर भी अभी भी आपके पास समय है। यदि आप एक महीना अगर आप दे देते हैं, ठीक है, एक एक घंटा, तो आपका हिंदी की तैयारी बहुत ही अच्छे तरीके से हो जाएगी। तो देखिए, सबसे पहले यही बात आता है कि किसी भी मतलब कोई भी सब्जेक्ट का यदि हमें तैयारी करना है तो हमें टारगेट पता होना चाहिए कि किस किस को हमें क्या तैयार करना है, ठीक है, क्या हमारा लक्ष्य है। तो हमें टॉपिक पता होना चाहिए कि ये ये टॉपिक हमें तैयार करना है और ये टॉपिक कितने नंबर में हमें पूछे जाएंगे, ये सब कुछ हमें पता हो तो हम अपने लक्ष्य को जल्दी प्राप्त कर लेंगे। तो आज के इस वीडियो में हम यही बताएंगे कि हिंदी की तैयारी आप एक महीने में या थोड़ा उससे कम ही समय में आप कैसे कर सकते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं, आप निश्चिंत रहिएगा, आपको समझ में आएगा। देखिए, हमने लिख दिया है क्लास टेंथ हिंदी की तैयारी कैसे करें, आप एक महीने में कैसे करना है। देखिए, हमने यहाँ पे सब कुछ लिखा हुआ है, अभी आपको बिल्कुल भी यहाँ पे ध्यान नहीं देना है, जो हम आपको समझा रहे हैं उस पर ध्यान दीजिए, ठीक है। तो समझते हैं, सबसे पहले हमने लिख दिया है महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न। सबसे पहले तो आपसे बहुविकल्पीय प्रश्न ही पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये याद रखेंगे, आपका बहुविकल्पीय प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं, वो कितना नंबर आपको दिलाएगा, ट्वेंटी नंबर, मतलब बीस नंबर का आपको केवल बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आप कहेंगे सर इस नंबर का पूछा जाता है, कैसे हम तैयार करेंगे? तो देखिए, तैयार क्या करना है मैं आपको बता दे रहा हूं। देखिए, सबसे पहली बात तो हमें ये पता होना चाहिए कि जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, मतलब बहुविकल्पीय प्रश्न, ये कहाँ कहाँ से पूछे जाते हैं। तो आपको ये पता होना चाहिए कि देखिए, एक होता है गद्य और एक होता है पद्य, ये दो चीजें होती हैं, एक होता है गद्य, एक होता है पद्य। तो आपको याद रखना है जो गद्य है, गद्य से आपके पांच नंबर के, ठीक है, फाइव मार्क्स के आपसे क्वेश्चन, मतलब पांच नंबर के पांच क्वेश्चन यहां से पूछे जाते हैं। कितने? पांच नंबर के पांच क्वेश्चन गद्य से पूछे जाते हैं। उसके बाद जो पद्य है, इससे पांच नंबर के पांच क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यदि आप गद्य और पद्य को तैयार कर लेते हैं क्वेश्चन को, ठीक है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को, तो आपको पांच पांच नंबर मिल जाएंगे, दस नंबर हो गया। और आपको याद रखना है, और एक क्या है, और एक ये है कि तीसरा जो आपसे पूछा जाता है वो है व्याकरण से।
ठीक है, तो अब ये याद रखेंगे, व्याकरण से आपको पांच नंबर नहीं बल्कि दस नंबर के केवल व्याकरण से आपसे पूछे जाते हैं, दस क्वेश्चन। ठीक है, तो ये बात आपको सबसे पहले पता चल गया कि देखिए गद्य से पांच क्वेश्चन पांच नंबर के पूछे जाते हैं, पद्य से पांच क्वेश्चन पांच नंबर के, और जो हिंदी व्याकरण है व्याकरण से दस क्वेश्चन दस नंबर के पूछे जाते हैं। टोटल आपके बीस नंबर हो गए। तो अब आप कहेंगे सर हम कैसे याद करें, तो देखिए आप कोई भी विद्या है, ध्यान से समझेंगे, ठीक है, ये यही बात आपको समझना है। विद्या आप खोलेंगे ना तो सबसे पहले आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से ही शुरुआत करता है। तो उसमें देखिए जितने भी इंपॉर्टेंट हैं वो सभी ऑब्जेक्टिव आप पढ़ लीजिए। वैसे हमने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पहले ही करा दिया है, यदि आप पढ़ना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं कि, या हमें आगे भी अभी भी आप कह सकते हैं कमेंट सेक्शन में, तो हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आपके लिए ला देंगे। ठीक है, पचास ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम करा देंगे जिसमें सब आपको मिल जाएंगे, लगभग उसमें से मैच करेंगे आपके बोर्ड एग्जाम के पेपर से। तो समझ के यहाँ से बीस नंबर। तो अभी से मैं यही कहूँगा, समय है आधे आधे घंटे केवल समय दीजिए और गद्य, पद्य और व्याकरण इन तीनों का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन अपने जो विद्या है, अवतार है, उन सभी से आप तैयार कीजिए। समझ गए, इतना आपको करना है। दूसरा हमारा टारगेट क्या है, दूसरा है देखिए ये सभी क्वेश्चन हर बार पूछे जाते हैं, इसलिए ये हमारा बोनस नंबर है, इनको बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है। देखिए महत्वपूर्ण जीवन परिचय, अब जानते हैं जीवन परिचय पूछा ही जाता है। एक जीवन परिचय पूछता है लेखक का, एक पूछता है कवि का। ठीक है, तो देखिए लेखक का जो जीवन परिचय है वो मैं केवल आपसे दो ही कह रहा हूं, बहुत ज़्यादा जीवन परिचय है बहुत लोगों का, बट मैं कह रहा हूँ दो ही जीवन परिचय आप याद कर लीजिए, इसमें से एक आपको मिल ही जाएगा। ठीक है, पहला है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का और दूसरा है जयशंकर प्रसाद जी का। इतनी बात समझ के इनको आपको तैयार कर लेना है। कभी क्या आ जाता है तो कभी मैं तीन कह दे रहा हूं, सूरदास, तुलसीदास और महादेवी वर्मा, इन तीनों का आपको तैयार कर लेना है। आपको मैं बता दूं यहां से आपको कितने मिलेंगे, पांच नंबर। देखिए इन दोनों में से कोई एक ही आएगा, ठीक है, बट आपको पांच नंबर दिलाएगा, दोनों आप याद कर लेंगे। ठीक है, रिक्स हम क्यों लें, हम दो याद कर लेते हैं, क्या दिक्कत है। और सूरदास, तुलसीदास और महादेवी वर्मा, इन दोनों, इन तीनों में से भी एक कोई आएगा, पांच नंबर दिलाएगा। तो मतलब अगर जीवन परिचय आप दोनों तैयार कर लेते हैं ये, तो दस नंबर आपको मिल जाएंगे। अब आपका लक्ष्य क्या है कि इन सभी का जीवन परिचय तैयार करना। ठीक है, तो आप तैयार कर लेंगे, आप केवल लिखेंगे, जैसे मान लेते हैं कि आपको जयशंकर प्रसाद का जीवन परिचय पढ़ना है, तो आप लिखिए जयशंकर प्रसाद जीवन परिचय, इतना लिख के सर्च करेंगे वीडियो आपको मिल जाएगा। जयशंकर प्रसाद जीवन परिचय ब्रदर सर, इतना लिख के आप सर्च कीजिएगा वीडियो मिल जाएगा। और देखिए जयशंकर प्रसाद पर जैसे class 10th के लिए आ, कहता है जीवन परिचय लिखिए, और क्लास ट्वेल्थ में साहित्यिक जीवन परिचय कहता है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि यदि आप साहित्यिक जीवन परिचय लिखते हैं तो आपका गलत हो जाएगा, ऐसा नहीं है।
साहित्यिक परिचय लिखते हो तो, तो और अच्छी बात है, ठीक है। जीवन परिचय, साहित्यिक परिचय में क्या होता है, जीवन परिचय पहले लिखा जाता है, उसके नीचे साहित्यिक परिचय, उसके बाद उनकी रचनाएं, कृतियां आपको लिखी जाती है। तो class 10th, अ, ट्वेल्थ का अगर जीवन परिचय, अ, जो साहित्यिक जीवन परिचय है वही लिख देते हैं तब भी आपको पूरा मिलेगा, समझ पा रहे हैं ना। तो आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। मैंने सब कुछ कराया है, आप केवल लिखेंगे, जैसे मान लेते हैं महादेवी वर्मा का पढ़ना है तो आप लिखिए महादेवी वर्मा जीवन परिचय Brother Sir, इतना लिख के सर्च करेंगे यूट्यूब पर वीडियो मिल जाएगा, या आगे अभी भी आप कहेंगे तो मैं आपको जीवन परिचय करा दूंगा, समझ गए। आप कमेंट में हमें जरूर बताइएगा। अगला, अगला आता है गद्यांश। देखिए तीसरा हमारा question होता है गद्यांश। गद्यांश में याद रखेंगे कि हम, देखिए गद्यांश में बहुत सारे चैप्टर हैं, बट मैं आपको केवल दो कह रहा हूं, एक है मित्रता, एक है ममता, ठीक है। मित्रता और ममता बहुत ही इंपॉर्टेंट, अ, चैप्टर है, इनको तैयार कर लेना है। और ये बात तो आपको जानते होंगे कि जो मित्रता है ये किन्होंने लिखा है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने, ठीक है। मित्रता किसका है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का है। और ममता जो है वो जयशंकर प्रसाद जी का है, ये तो बात आपको पता होगा, ठीक है। ममता किसने, ममता के लेखक कौन है, जयशंकर प्रसाद। और मित्रता का लेखक कौन है, यह है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का। तो नहीं पता है कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। इसमें क्या पूछा जाता है, मित्रता पर आपको एक महत्वपूर्ण गद्यांश दे देगा, आप कहेंगे तो वो जल्दी हम करा देंगे। एक पैराग्राफ, जैसे मित्रता में क्या एक पैराग्राफ देगा, उसमें कहेगा रेखांकित अंशों की व्याख्या कीजिए, उसमें कहेगा लेखक और, आ, इस पाठ्य का नाम लिखिए, ठीक है। उससे question कुछ पूछे जाते हैं। अगर आप कहेंगे तो महत्वपूर्ण हम गद्यांश भी और महत्वपूर्ण पद्यांश जो ये है ये सब हम करा देंगे। केवल आप हमें कमेंट्स में बताना है कि सर हिंदी class 10th हिन्दी पर वीडियो लाइए, ठीक है, या गद्यांश पर वीडियो लाइए। कमेंट में आप जरूर हमें बताइएगा, मैं पूरा विश्वास दिलाता हूं कि आपको मैं कराऊंगा, ठीक है। अगला आता है पद्यांश। देखिए पद्यांश में आपको कौन-कौन से चैप्टर तैयार करने हैं। पद्यांश में मैं तीन चैप्टर आपको कह रहा हूं। सबसे पहला है पद। पद मतलब पद्यांश नहीं, पद एक चैप्टर का नाम है, याद रखेंगे। दूसरा है कि धनुष भंग वन पथ पर, ये दूसरा हमारा चैप्टर है। तीसरा है भक्ति नीति, ये तीन हमारा चैप्टर है, तीनों को आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। अब ये याद रखेंगे, आप कहेंगे इनके लेखक कौन है, तो आपको, आपको तो पता ही होगा, इनके हैं सूरदास। इनके कौन है, धनुष भंग वन पथ पर इनके हैं तुलसीदास जी। इनके कौन है, भक्ति नीति कौन है, बिहारी लाल जी हैं।
ठीक है, तो इनको आपको पता ही होगा। अब मैं आपको बता दूं तो देखिए जो गद्यांश है ना, ये आपको कितना नंबर दिलाता है, ये आपके छः नंबर के बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं। कितने? छः नंबर का। और जो पद्यांश है ये भी आपके बोर्ड एग्जाम में छः नंबर का पूछा जाता है। तो मैं आपसे पूरा चैप्टर नहीं कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं दो चैप्टर इसमें तैयार कीजिए और पद्यांश में आप तीन चैप्टर तैयार कीजिए, आपको छः छः नंबर मिल जाएंगे। आप कहेंगे तो हम इन पर वीडियो भी ला देंगे, ठीक है। आपके केवल कहने की देरी है, ठीक है। आप कहिए, कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं बिल्कुल ट्राई करूंगा कि आपको जल्द से जल्द ये सभी वीडियो मिले, ठीक है। निश्चिंत रहना है आपको, अब आप पर ही ज़्यादातर फोकस किया जाएगा, ठीक है। वैसे तो क्लास ट्वेल्थ का भी हमें पढ़ाना है, क्लास इलेवेंथ का भी पढ़ाना है, फिर से class 10th, आ, इस पर आप जानते भी होंगे कि वीडियो लगभग एक सप्ताह से नहीं आ रही थी। इसका कारण यही है कि क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट बहुत ही जागरूक हैं, वो इतना कमेंट ही करते हैं कि सर आ, क्लास ट्वेल्थ का ये पढ़ा दीजिए, वो पढ़ा दीजिए, सीक्वेंस में ले चलिए, ठीक है, सभी इंपॉर्टेंट question कराइए, वन शॉट कराइए। तो उन पे ज़्यादातर फोकस अभी कतर किया जा रहा था। बट मैंने देखा कि आ, class 10th के भी जो स्टूडेंट हैं उन्होंने भी बहुत सारे मैसेज किए कि सर आप वीडियो नहीं ला रहे हैं, ठीक है, आ, हमारी जो हिंदी है, इंग्लिश है, आ, साइंस है, उन सभी की तैयारी करा दीजिए। तो मैं ज़्यादातर मैं भी कोशिश कर रहा हूँ कि इस जो class 10th के स्टूडेंट हैं उनका भी अब बेहतर तरीके से तैयारी करा दिया जाए। समय अभी भी तीन महीने हैं, सॉरी दो महीने हम कह सकते हैं। दिसंबर अब समझिए बीतने वाला है, उसके बाद जनवरी है, फरवरी है, ठीक है। तो जनवरी और फरवरी ये दो आपके महीने हैं जिसमें हमें बेहतर तरीके से तैयारी करना है। अब मैंने कहा ना एक महीने अगर जनवरी पूरा आप दे देते हैं तो आपका पूरा अच्छे से तैयार हो जाएगा। फरवरी में आप रिवीजन करेंगे और जाकर आप एग्जाम देंगे। समझ में आ रहा है? और ख़ास बात यह है कि जो भी स्टूडेंट नए हैं, जो मुझे पहली बार देख रहे हैं, उनसे मैं कहना चाहूँगा कि आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स एक बार ज़रूर चेक कीजिएगा, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आ, मान लेते हैं आप कुछ दिन बाद ये वीडियो देख रहे हैं तो ये सभी चैप्टर हमने पढ़ा दिए होंगे, सभी इंपॉर्टेंट हिंदी का पढ़ाया होगा या इंग्लिश का, वो सभी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक हम दे देंगे। हिंदी का लिंक दे देंगे, इंग्लिश का लिंक दे देंगे, साइंस का लिंक दे देंगे। तो वहाँ पर क्लिक कीजिएगा, हिंदी में चेक कीजिएगा कि कितने हमने इंपॉर्टेंट करा दिया है। हो सकता है शायद हमने पूरा करा दिया हो, आप तुरंत तुरंत आप सभी को पढ़ सकते हैं। समझ में आ गया? ठीक है, तो ये बात है। अगला आता है देखिए चार हमने यहाँ पर देख लिया ना, तो यहाँ पे छः नंबर, यहाँ पे छः नंबर, यहाँ से दस नंबर, यहाँ से बीस नंबर हमें मिलेंगे। अगला आता है संस्कृत महत्वपूर्ण पाठ्य। अब देखिए यहाँ पे ये चार पाठ हम आपको दे रहे हैं। देखिए इसमें भी क्या होता है, इसमें भी एक गद्य से पूछा जाता है और इसमें भी पद्य से पूछा जाता है। तो देखिए गद्य से आपको दो याद रखना है, वाराणसी याद रखेंगे, वीर वीरेण पूज्यते ये आपको याद रखना है, भारतीय संस्कृति याद रखना है और प्रबोध ग्रामीण, ये आपको याद रखना है। तो ये दो दो आपको, इनमें से दो आपको याद रखना है, इनका दो आपको याद रखना है, ठीक है। ये आपको मैं बता दूं, देखिए ये सब कुछ हमने आपको बता दूं, पाँच पाँच नंबर में ये पूछे गए हैं, ठीक है। इनमें से पाँच नंबर का पूछा जाता है और इन दोनों में से पाँच नंबर का, ठीक है। मतलब संस्कृत महत्वपूर्ण पाठ्य कौन कौन से हैं, दो हमने गद्य से बताया, दो हमने पद्य से बताया, पाँच पाँच नंबर यहाँ से मिलेंगे, मतलब टोटल हमें दस नंबर यहाँ से मिलेंगे। समझ में आ रहा है? तो ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है, आप इसको पढ़ लीजिएगा। कमेंट में कहते हैं तो ये भी हम चैप्टर आपको करा देंगे, केवल आप कमेंट हमें कर दीजिएगा। अगला आता है श्लोक। देखिए टारगेट अभी आपको पता चल जाए तो कितनी अच्छी बात है कि कौन कौन से हमें चैप्टर पढ़ना है। पहले ये हम कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद ये, उसके बाद ये करेंगे, ये करेंगे, ठीक है। टारगेट आपको पता होना चाहिए। श्लोक की बात है तो श्लोक आपके बोर्ड एग्जाम में तीन नंबर में पूछा जाता है, आप तैयार कर लेंगे। श्लोक तो सिंपल सा एक है, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे संतु निरामया, तो ये भी एक श्लोक है, दो लाइन का आपको लिखना होता है, तो आप याद कर लेंगे, सिंपल सा है, ठीक है। बट मैं कहूँगा कि दो श्लोक आप याद रखिएगा, ठीक है, क्योंकि एक श्लोक मान लेते हैं इसमें संस्कृत महत्वपूर्ण पद्यांश में अगर कोई श्लोक का आपसे कह दे कि इसका हिंदी व्याकरण कीजिए, ठीक है, तो उस श्लोक को तो आप नहीं लिख सकते हैं, इसलिए दो श्लोक याद रखिएगा, जो पैराग्राफ में नहीं दिया होता है वही श्लोक हमें लिखना होता है, समझ पा रहे हैं ना। तो ये तीन नंबर आपको दिलाएंगे। महत्वपूर्ण निबंध, ये जो निबंध है ये आपके बोर्ड एग्जाम में सात नंबर दिलाते हैं। कितने? सात नंबर बहुत होते हैं। अब मैं आपसे कहूंगा कि देखिए इंपॉर्टेंट ये सभी निबंध है। पहला है पर्यावरण प्रदूषण पे, बेरोजगारी पर, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ पर है, ठीक है। अगला आता है चौथा विज्ञान वरदान या अभिशाप है, फिर से आतंक आतंकवाद है। तो देखिए ये सभी इंपॉर्टेंट है जिस पर लगभग बार बोर्ड एग्जाम में पूछा गया है निबंध, तो इनको आप तैयार कर लीजिएगा। अदरवाइज मैं देखिए इनको ज़्यादातर याद शब्दशः नहीं करना होता है, एक बार पढ़ लेना होता है, समझ लेना होता है और अपने शब्दों में ही जाकर निबंध लिख देना होता है। दो और मैं कहूँगा जिनको आप तैयार कर लीजिएगा। एक है जनसंख्या वृद्धि, ये भी अगर आप चाहें तो आप इसको तैयार कर लेंगे निबंध। एक अभी जो क्या होता है चंद्रयान थ्री जो अभी लॉन्च हुआ है, ठीक है, तो उसको भी आप तैयार कर लेंगे। हो सकता है कि इस पर भी निबंध पूछा जा सके इस बार, ठीक है, क्योंकि ये हमारी सफलता, हमारे देश की सफलता है, ठीक है, हमारी सफलता ये है, ठीक है, हम सभी जो भारतीय हैं उन सभी की ये सफलता है कि चंद्रयान थ्री सफल हो गया है, ठीक है, तो उस पर भी पूछा जा सकता है, तो इन सभी पर आपको तैयार रखना है, ठीक है। तो ये हो गया। अगला आते हैं, अगला आता है महत्वपूर्ण लेखन, मतलब पत्र लेखन। अब देखिए आपके बोर्ड एग्जाम में पत्र भी पूछा जाता है। पत्र जो पूछा जाता है वो आपके बोर्ड एग्जाम में चार नंबर में पूछे जाते हैं। तो आप कहेंगे तो मैं पत्र भी आपको लिखना सिखा दूंगा, कैसे लिखा जाता है, कौन पत्र इंपॉर्टेंट है, ये सब हम आपको बताएंगे। कमेंट आप करिएगा और चैनल पर नहीं होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नाइन्थ हमारा क्वेश्चन आता है जो है खंड काव्य।
देखिए ये हर जिले के लिए अलग-अलग होता है, तीन नंबर में बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब आपके ज़िले में कौन है ये आपको पता करना है, आपको लिखना है। तो आप क्या कीजिएगा, कुछ नहीं आपको पता है ना खंड काव्य क्या कहते हैं, तो आप जाइएगा हिंदी के जो टीचर हैं आपके या जो स्टूडेंट पढ़ने में तेज़ हैं उनसे जाकर कहिएगा कि सर आ, आप बताइए कि खंड काव्य में हमारे ज़िले में खंड खंड काव्य कौन सा पूछा जाता है, तो आपको बता देंगे कि खंड काव्य कौन सा आपका पूछा जाता है। ठीक है, उनको पता होगा, या टीचर से अपने ज़्यादातर आप पूछ सकते हैं, वो आपको बता देंगे। समझ पा रहे हैं, हर ज़िले के लिए अलग-अलग होता है। अब मैं नहीं जानता कि आप किस ज़िले से हैं, किस कहाँ से पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ इसको आप पता कर लीजिएगा। अगली आ, आशा करते हैं कि आपको ये सब कुछ समझ में आ गया होगा। ठीक है, अगर आप देखें तो यहाँ से 20 नंबर मिलेंगे, 20 यहाँ से 5, यहाँ से 5, 30 नंबर हो गया, 30 और छः छत्तीस नंबर हो गया, छत्तीस और छः कितना होता है 42 नंबर हो गया, और बयालीस और 10 कितना होता है बावन नंबर, बावन तीन पचपन, पचपन और सात कितना होता है पचपन और साठ होता है बासठ नंबर, बासठ और चार कितना होता है छाछठ और छाछठ और तीन कितना होता है उन उनसठ, सिक्सटी नाइन। ठीक है, तो यहाँ से सिक्सटी नाइन नंबर आपको सौ में मिल गया। अगर आप देखें तो सौ में अगर सत्तर नंबर, लगभग सत्तर नंबर आपको यहाँ से मिल जाएंगे। आप कहेंगे जैसे यहाँ पर देख रहे हैं सिक्सटी नाइन, ठीक है, एक कहीं आ, मुझे लगता है कोई एक शायद कोई पाँच नंबर में पूछा जाता होगा, ठीक है, नहीं तो सत्तर नंबर होना चाहिए कहीं एक नंबर। मुझे लगता है कि ये पत्र लेखन जो है ना ये चार नंबर में नहीं, शायद पाँच नंबर में ही पूछा जाता है, तो ही ये सत्तर हो जाएगा। ठीक है, तो देख रहे हैं सौ में सत्तर नंबर आपको मिल जाएंगे, तीस तो आपके बोर्ड एग्जाम से ही मतलब आ, जो प्रैक्टिकली पर मिलता है, ठीक है, प्रैक्टिकल नंबर, तो सत्तर नंबर आपके मिल जाएंगे। समझ पा रहे हैं? तो ये आपका टारगेट होना चाहिए। आप इसको वीडियो समाप्त होने के बाद स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा और सभी का नोट्स में लिख लीजिएगा कि किसको हमें किसके बाद तैयार करना है। पहले इसको टारगेट, उसके बाद जीवन परिचय का, उसके बाद गद्यांश पद्यांश, इस तरीके से टारगेट लेकर पढ़ाई करना है। मैं आशा करता हूं कि आपको इस वीडियो से कुछ हेल्प मिला होगा। यदि हेल्प मिला है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, और यदि आप इन सभी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में आपको ज़रूर बताना है कि हाँ सर वीडियो लाइए, ठीक है। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स एक बार ज़रूर चेक कीजिएगा, शायद हमने ये सभी टॉपिक आपको करा दिया हो जब तक आप ये वीडियो देख रहे हैं। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम लिंक भी दे देंगे हिंदी का, इंग्लिश का, साइंस का, तो आप जाकर वहाँ से भी पढ़ाई कर सकते हैं। तो मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।